हेलो फ्रेंड्स, हमने हमारे प्रीवियस चैप्टर में एंथर वाल का के बारे में हमने डिस्कशन किया था। अभी आपके सामने जो इमेज दिख रही है उसमें वो चारों एंथर वाल आपको दिख रही हैं। सबसे आउटर मोस्ट है एपिडर्मिस, उसके जस्ट नीचे आपको दिख रही है एंडोथीसियम, और उसके जस्ट नीचे आपको दिख रही है मिडिल लेयर, और सबसे इनर मोस्ट आपको दिख रही है टेपिटम। क्लियर? अब आपको टेपिटम के अंदर क्या दिख रही है? लघु बीजाणुधानी, माइक्रोस्पोरेंजियम। क्लियर? अब बेटा होता क्या है कि इस माइक्रोस्पोरेंजियम में कई सारी सेल्स प्रेजेंट हैं। क्लियर? और वो सारी सेल्स कैसी हैं? टू एन है, डिप्लॉइड है। क्लियर? अब उनमें से क्या होता है कि अपन जितनी भी सेल हैं उनके अंदर, उनमें से अपन एक सेल को लेके अपन डिस्कस करते हैं कि उस वो फर्दर किस डिवीजन में जाएगी, बाकी सभी सेल से होता है। अपन क्या करेंगे, जैसे मान लो इसमें जितनी भी सेल्स हैं इस माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर, वो सारी कैसी हैं? डिप्लॉयड हैं, टू एन है। अब उनके अंदर अपन केवल एक सेल को लेके बात करेंगे कि जैसे ये एक सेल है, क्लियर, ये कैसी है? टू एन। क्लियर? और इसको अपन ने नाम दिया माइक्रोस्पोर मदर सेल। क्या नाम दिया? Micro spore mother microspore mother cell, लघु बीजाणु मातृ कोशिका। क्लियर? अब बेटा ये टू एन है, इसमें क्या होगा? मियोसिस होगा। क्या होगा? मियोसिस। इसमें ये अर्धसूत्री विभाजन हुआ और ये हुआ मियोसिस। इसमें मियोसिस होने के बाद हमको पता है कि चार सेल बनती है और वो कैसी बनेंगी? हैप्लॉइड। तो यहाँ पर ये चार हैप्लॉइड सेल बनी, वन टू थ्री फोर, और ये कैसी हैं? Haploid, N N N N. अभी चारों जो हैप्लॉइड जो ये सेल बनी है, इनको अपन कहते हैं, ये, ये एक सिंगल कहलाएगी माइक्रोस्पोर। क्या कहलाएगी? माइक्रोस्पोर। एक माइक्रोस्कोप पर माइक्रोस्पोर, दूसरा second microspore, third microspore, four microspore. लेकिन यहाँ पर चारों जो माइक्रोस्पोर है ये चारों एक सब्सटेंस से आपस में क्या होती हैं, अटैच रहते हैं चारों। ये चारों आपस में क्या होते हैं, एक सब्सटेंस है और उस सब्सटेंस का नाम अपन ने डिस्कस किया था जब अपन ने टेपिटम के फंक्शन पढ़े थे। और ये जो सब्सटेंस है इसको बोलते हैं अपन कैलोज। क्या बोलते हैं? कैलोज। इस कैलोज से ये चारों माइक्रोस्पोर क्या होते हैं, आपस में अटैच होते हैं। और इस पूरी स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं पॉलन टेट्राड या बोलते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड। माइक्रोस्पोर टेट्राड या इसको हिंदी में बोलते हैं लघु बीजाणु चतुष्क। क्लियर? अब बेटा क्या होगा, अपन ने पढ़ा था कि जो टेपिटम है आपको दिख रही है, ये एक एंजाइम सीक्रेट करती है, that is called callase. That is called callase. ये एक एंजाइम है, क्या है? कैलेज एंजाइम। और ये कैलेज एंजाइम क्या करेगा, इस कैलोज का क्या कर देगा, डाइजेशन कर देगा, डिकम्पोज कर देगा, जिससे क्या होगा, ये चारों जो माइक्रोस्पोर हैं, ये जो चारों जो माइक्रोस्पोर हैं ये आपस में क्या होंगे, सेपरेट हो जाएंगे, अलग-अलग हो जाएंगे। देखिए ये आपस में क्या हो गए, सेपरेट हो गए। ये भी एन, ये भी एन, ये भी एन और ये भी एन। क्लियर? ये क्या है, माइक्रोस्पोर है। क्या है, माइक्रोस्पोर। क्लियर? और कैसे हैं, हैप्लॉइड। इनको पोलन भी बोल देते हैं, बोल देते हैं क्या, बोलते ही हैं। क्लियर? पोलन ग्रेन या पोलन। तो बेटा हमने क्या सीखा कि ये जो आपके माइक्रोस्पोरेंजियम हैं, ये लघु बीजाणुधानी है, इसमें जितनी भी सेल्स हैं ये सारी कैसी हैं, टू एन है। क्लियर? अब इनमें से अपन एक सेल की बात करते हैं कि एक सेल वो किसकी तरह एक्ट करती है, माइक्रोस्पोर मदर सेल की तरह। क्लियर? अब इसमें क्या होगा, मियोसिस होगा और मियोसिस होने के बाद फोर हैप्लोइड सेल्स बनती हैं। क्लियर? और ये आपस में क्या होती हैं, एक सब्सटेंस है कैलोज, इससे क्या होता है, ये अटैच रहती हैं। क्लियर? और इस स्ट्रक्चर को अपन बोलते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड। क्लियर? या इसको पोलन टेट्राड बोलते हैं, लघु बीजाणु चतुष्क या पराग चतुष्क। लघु बीजाणु चतुष्क या इसको दूसरा नाम भी दे देते हैं पराग चतुष्क, पोलन टेट्राड। क्लियर? ये आपस में किससे जुड़े हुए माइक्रोस्पोर? कैलोज सब्सटेंस से। फिर क्या है, ये टेपिटम एक सब्सटेंस सीक्रेट करती है, एक एंजाइम सीक्रेट करती है, that is callase, that is callase. और इस कैलेज एंजाइम क्या करता है, इस कैलोज का डाइजेशन कर देता है, जिससे ये माइक्रोस्पोर आपस में क्या होंगे, सेपरेट हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे। अब इस स्ट्रक्चर को अपन क्या बोलते हैं, माइक्रोस्पोर और पोलन। बेटा अब यहाँ पर हम तीन बातें डिस्कस करेंगे। नंबर वन कि इस एंथरवाल और इस माइक्रोस्पोरेंजियम का डेवलपमेंट कैसे होता है। फर्स्ट टॉपिक अपन पढ़ेंगे development, development of microsporangia. Clear? एक तो ये कैसे डेवलप हुई इसके बारे में अपन पढ़ेंगे। दूसरा अपन पढ़ेंगे इस पोलन टेट्राड के बारे में, ओके। और थर्ड अपन पढ़ेंगे इस माइक्रोस्पोर के बारे में। क्लियर? तो अपन ने सबसे पहले पढ़ते हैं डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजिया। तो स्टूडेंट्स, हम पहला टॉपिक डिस्कस कर रहे थे डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजिया। एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जो टॉपिक है, ये जो पॉइंट है, ये आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसके अंदर केवल इसका डिस्क्रिप्शन है, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो आप केवल इस जो मैं समझा रहा हूँ इसको बहुत अच्छी तरह समझे, तभी तो बुक में जो लैंग्वेज लिखी हुई है वो आपके समझ में आएगी। सबसे पहले आप देखिए, ये अपन को पता है कि ये अपना एक स्टेमन है, क्लियर। और स्टेमन का ये कौन सा पार्ट है, एंथर, जिसको आप क्या बोलते हैं, पराग कोश। क्लियर। ये मैंने इस पराग कोश का एक सेक्शन काट लिया और सेक्शन काटने के बाद आपको कैसा नजर आ रहा है, ये ऐसा। क्लियर। अभी इसमें कुछ भी नहीं है, बस अभी ये इमेच्योर है, परिपक्व नहीं है, इसका डेवलपमेंट हो ही रहा है। तो जब इसका सेक्शन काटा तो कुछ नहीं, इसके अंदर केवल दो चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं। सबसे ऊपर जो लेयर है दैट इज एपिडर्मिस, क्लियर। और इसके अंदर आप देख रहे हैं सारी सेल्स जो हैं एक जैसी हैं, दैट इज होमोजाइगस सेल्स का ग्रुप है, ठीक है, ये समरूपी कोशिकाएं हैं। अब सुनो क्या होता है, अब सबसे ऊपर की लेयर है दैट इज एपिडर्मिस. इसके जस्ट नीचे जो, जो लेयर होती है उसको अपन नाम देते हैं हाइपोडर्मिस। क्लियर? याद करो हाइपोडर्मिस अपन ने कहाँ पढ़ा था, जब अपन ने डाइकोट और मोनोकोट स्टेम की जब टीएस पढ़ी थी इलेवेंथ क्लास में, वहाँ पर अपन ने वर्ड पढ़ा था हाइपोडर्मिस। क्लियर? तो एपिडर्मिस के जस्ट नीचे जो लेयर होती है उसको अपन नाम दे देते हैं हाइपोडर्मिस। क्लियर? तो फर्स्ट सबसे ऊपर इस एंथर को कौन कवर करे हुए है? इस एंथर के चारों तरफ क्या है, एक सेल की लेयर है जिसको अपन नाम दे दिया एपिडर्मिस। क्लियर? और अंदर जो सेल है वो सारी कैसी हैं, एक जैसी हैं, होमोजाइगस सेल्स हैं। अब इनमें क्या होता है, हाइपोडर्मिस की, की जो सेल्स हैं चारों किनारों पर, क्लियर, वो जो सेल्स हैं, क्लियर, उनमें से कोई एक एक सेल, जैसे मान लो इधर से ये एक सेल, क्लियर, इधर से ये एक सेल, इधर से ये एक सेल ले लिया और इधर से ये एक सेल। क्लियर? ये क्या करती है, थोड़ा अपने साइज में क्या होती है, बड़ी हो जाती है, इनका साइटोप्लाज्म क्या होता है, डेंस हो जाता है, सघन हो जाता है। क्लियर? और इनको अपन चारों, इनको अपन नाम देते हैं प्रपशु कोशिकाएं या आर्कीस्पोरियल सेल। इनको अपन क्या नाम देते हैं, प्रपशु कोशिकाएं, एक सिंगल है इसलिए कोशिका। क्लियर? इसको इंग्लिश में बोलते हैं आर्की स्पोरियल सेल, ये सिंगल है, बाकी इन सबको मिला के आर्को आर्कीस्पोरियल सेल्स। इतनी बात समझ में आ गई? क्या हुआ कि चारों कोनों में जो सेल्स हैं, कुछ सेल्स क्या हो गई, आकार में अपनी शेप एंड साइज में इनमें इंक्रीमेंट हो गया, बड़ी हो गई, और इनका जो साइटोप्लाज्म है वो डेंस हो गया, और इसको अपन ने क्या नाम दिया, आर्कीस्पोरियल सेल। अब इस आर्कीस्पोरियल सेल में क्या हुआ, पेरिक्लाइनल डिवीजन हुआ। पेरिक्लाइनल या परिणत डेवलपमेंट हुआ। परिणत मतलब जैसे ये एक, समझना देखो ध्यान से, जैसे ये एक लेयर है, ठीक है, ये एक सेल की ये एक लेयर है, ठीक है, ये देखिए ये पेरिक्लाइनल मतलब, क्लियर। अब ये लेयर बढ़ के कितनी हो गई, डबल हो गई, ऐसे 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 ऐसे, ये देखिए, तो इस तरह के डिवीजन को अपन क्या कहते हैं, पेरिक्लाइनल डिवीजन। क्लियर? एक लेयर से बाहर की तरफ एक और लेयर बन गई, तो ये कहलाएगा पेरिक्लाइनल या परिणत डिवीजन। तो इससे क्या होगा, इनमें पेरिक्लाइनल डिवीजन होगा तो दो सेल बनेंगे, ये दो बन गई, देखो ये देखिए इधर ध्यान से, इधर देखिए ये, और इधर देखिए ये, क्लियर, ये दो सेल बन गए, देखिए इधर, क्लियर। और आपको बता दूं अभी ये सेल कैसी है, टू एन ही है। क्लियर। अभी जो दो सेल बनी है, क्लियर, बाहर की जो आउटर जो सेल है इसको बोलते हैं प्राइमरी पैराइटल सेल। उसको हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी, प्राइमरी पैराइटल इसको हिंदी में बोलेंगे प्राथमिक भित्तीय कोशिका। और जो अंदर की साइड जो ये सेल है इसको अपन कहते हैं प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल। है ना। और इसका हिंदी में नाम है प्राथमिक बीजाणुजन कोशिका। प्राथमिक, क्लियर। अब ये जो प्राइमरी पैराइटल सेल है या प्राथमिक भित्तीय कोशिका है, ये तो किसका डेवलपमेंट करेगी, एंथर वाल का। किसका, पराग भित्ति का, एंथर वाल का। और ये किसका डेवलपमेंट करेगी, आपके जो स्पोर्स है माइक्रोस्पोर्स, उसका डेवलपमेंट करेगी, जो भी अपन ने पढ़ा। क्लियर। तो ये तो अपन ने क्या पढ़ लिया, डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजिया। एक बार वापस रिवीजन करते हैं। आपका जो अपरिपक्व परागकोश है, क्लियर, उसका सेक्शन काटने पर हमको इसके बाहर की ओर जो है एक सेल की लेयर मिलती है, that is called epidermis. Clear. और बाकी अंदर की ओर सारी सेल्स सिमिलर होती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं होमोजाइगस सेल्स या समरूपी कोशिकाएं। अब इसके चारों किनारों पर एक एक सेल अपने शेप साइज में, और इसका साइटोप्लाज्म क्या होता है, डेंस हो जाता है, और ये बाकी सेल से क्या होती हैं, अलग हो जाती है, इसको अपन बोलते हैं प्रपशु कोशिकाएं या आर्कीस्पोरियल सेल। क्लियर। अब इस आर्कीस्पोरियल सेल में क्या होता है, पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है, परिणत विभाजन होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, दो सेल्स बनती हैं। आउटर सेल्स कहलाती है प्राइमरी पेराइटल सेल, प्राथमिक भित्तीय कोशिका, जो एंथर वाल का फॉर्मेशन करती है बार बार विभाजन करने पर, और अंदर की ओर सेल्स होती है वो कहलाती है प्राथमिक बीजाणुजन कोशिका, प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स, जो माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन करती है। क्लियर? तो हम अपना जो सेकंड टॉपिक है वो पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ पोलन टेट्राड। बेटा इससे पहले मैं आपको एक बार और बता दूं, मेरा ध्यान नहीं रहा थोड़ा सा, कि अपन ने जो माइक्रोस्पोर मदर सेल से जो मियोसिस हुआ और जो पोलन टेट्राड बने, उस मियोसिस को अपन बोलते हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। क्या कहेंगे? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। क्लियर? और जो टेट्राड बना है, देख लेते हैं इधर, ये जो मियोसिस है इसको अपन बोलेंगे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। यहाँ पर स्पेसिफिक नाम दे दिया क्योंकि यहाँ क्या बना रहे हैं, माइक्रोस्पोर, तो इस मियोसिस का नाम क्या रख दिया, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। अभी जो पोलन टेट्राड है ये अलग-अलग प्लांट में अलग-अलग टाइप के होते हैं। क्लियर? हमारे सिलेबस में दे रखा है, हम उसके डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है वो है चतुष्फलकीय। चतुष्फलकीय, क्लियर? और इसको इंग्लिश में कहते हैं टेट्राहेड्रल, इसको क्या कहते हैं? टेट्राहेड्रल, हेड्रल, ओके, चतुष्फलकीय टेट्राहेड्रल। इसमें क्या होता है कि जो आपके चारों जो माइक्रोस्पोर हैं या पोलन है वो कैसे अरेंज रहते हैं, अगर इसका डायग्राम अपन बनाएँ तो देखो इसका डायग्राम ऐसे बनाते हैं, ये ऐसे ऐसे, क्लियर, वन टू थ्री। आपको सर फोर्थ कहाँ है? फोर्थ इसके बैक में है। क्लियर? इसमें क्या होता है कि तीन तो एक प्लेन में होते हैं और जो चौथा है, क्लियर, वो क्या होता है, इन तीनों के क्या होता है, बैक में होता है, पीछे होता है, बैक साइड में होता है। आपको एक साइड से देखने पर आपको तीन ही नजर आएंगे। कैसे, चलो सीखते हैं। ये आपका एक माइक्रोस्कोप, ये आपका दूसरा माइक्रोस्पोर और ये आपका थर्ड माइक्रोस्पोर। क्लियर? अब ये जो फोर्थ है वो ये रहा।
क्लियर? अब आप इसको यहाँ से देखेंगे तो आपको ये थर्ड तीन नजर आएंगे, वन टू थ्री। ये जो फोर्थ वाला है वो बैक में रह गया ना। क्लियर? तो आपको फ्रंट में कितने नजर आएंगे? थर्ड। आप यहाँ से देखेंगे आपको वन टू थ्री तीन नजर आएंगे, बिकॉज ये बैक वाला क्या है, हिडन हो गया, छिप गया। यहाँ से देखेंगे तो भी आपको ये तीन नजर आएंगे, वन टू और थ्री, ये बैक में रह गया। आप खुद प्रैक्टिकल करके देखिए। इसको अपन बोलते हैं टेट्राहेड्रल। ओके, और मोस्ट जो डायकोट प्लांट हैं, जितने भी द्विबीजपत्री पादप हैं, उनके अंदर इसी टाइप का जो है टेट्राड मिलते हैं मोस्टली। क्लियर? दूसरा जो है वो है सम द्विपार्श्विक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं आइसो बाई लेटरल, आइसो बायलेटरल। इसको कैसे बनाते हैं? इसको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन इस टाइप से देते हैं। क्लियर? आप इसमें देख रहे हैं कि जो चारों माइक्रोस्पोर हैं, चारों जो पोलन हैं, वो क्या है, आपको एक ही प्लेन में नजर आ रहे हैं। कैसे? देखिए समझिए, वन टू थ्री एंड फोर, ये चारों क्या है, एक ही प्लेन में है ना। इसको बोलते हैं आइसोबायलेटरल, समद्विपार्श्विक। और ऐसा मोस्टली क्या है, जो आपके मोनोकोट प्लांट है उनके अंदर देखने को मिलता है। थर्ड अपन पढ़ेंगे क्रॉसित, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डेक्यूसेट। क्लियर? और इसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं? इस तरह से। इसमें भी क्या है, आपको तीन नज़र आ रहे हैं, फोर्थ है वो आपको नज़र नहीं आएगा। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि जो ऊपर के जो दो हैं वो अलग प्लेन में हैं और नीचे के दो हैं वो अलग प्लेन में हैं। जैसे आपने देखा होगा ना, कई बार जब ईंटों की दीवार बनती है, जैसे दो ऐसे रख दी इस टाइप से, तो दो इनके ऊपर ऐसे रख दी जाएगी। जैसे आपको समझाता हूँ, ये दो तो इस प्लेन में है, ये वाला प्लेन। क्लियर? जैसे ये दो तो किस प्लेन में रख दिए, इस प्लेन में। ओके, ये एक इस प्लेन में रख दिया और एक इस प्लेन में। क्लियर? और जो बाकी दो हैं वो किस प्लेन में रख दिए, ऐसे ऐसे। क्लियर? ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे। क्लियर? तो इनका क्या हो गया, प्लेन अलग अलग हो गया ना, राइट। दूसरे का बाकी जो दो हैं उनके प्लेन कैसे हो गए, ऐसा हो गया। तो एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, नहीं कर रहे, इसको बोलते हैं क्रॉसिंग। और ऐसा आपको किसमें देखने को मिलेगा, एक प्लांट है जिसका नाम है मैग्नोलिया, उसके अंदर आपको ये जो डेक्यूसेट है ये देखने को मिलता है। और बाकी जो फोर्थ है वो है टी शेप। टी शेप में क्या होगा, ऐसे। क्लियर? कैसे बनाएंगे, ये दो ऐसे आ गए और ये दो ऐसे। तो बताओ टी शेप बनाए नहीं बना? और ऐसा मोस्टली किन प्लांट्स के अंदर मिलता है, एक प्लांट है इसका नाम है हेलोफिला, उसके अंदर आपको ये टी शेप्ड का जो है पोलन टेट्राड आपको देखने को मिलेगा। एक लास्ट, तो ये जो अपन टी शेप पढ़ रहे थे तो ये इसमें इस तरह से टी शेप होता है। इसका एग्जाम्पल जो है वो है एरिस्टोलोकिया, नाम सुना होगा, लोकी, सॉरी मैंने आपको थोड़ा गलत है। टी शेप किसमें मिलता है, एरिस्टोलोकिया, लोकी के अंदर मिलता है। अगला है लाइनर। लाइनर में क्या है कि चारों जो माइक्रोस्पोर हैं वो एक सीधी लाइन में होते हैं। क्लियर? और जैसे एक ये सब चारों क्या हैं, एक लाइन में, देखिए आप ये देखो एक लाइन में है ना, लीनियर, ठीक है। और ऐसा ये किसमें आपको मिलेगा, हेलोफिला के अंदर। क्लियर? अब कुछ टर्मिनोलॉजी हमारे बुक में दे रखी है। एक फर्स्ट है पोलेनियम। क्लियर? जब क्या होता है कि किसी भी जो कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनमें जो पोलन ग्रेन है वो आपस में जुड़कर एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसको बोलते हैं अपन पॉलीनियम। और ये आपके जो कैलोट्रोपिस है, आक है, आंकड़ा है, उसके अंदर देखने को मिलता है। क्लियर? इसकी इमेज मैं आपको आप उसमें गूगल पर जाके देख लीजिए, आपको है ना एक माइक्रोस्कोपिक इमेज नजर आएगी, उसमें आपको कैलोट्रोपिस नजर आ जाएगा। इसके बाद दूसरा है कि एक और वर्ड है पॉलीनियम, पॉलीनियम बता दिया आपको। दूसरा है, अ, कंपाउंड पॉलन ग्रेन। क्लियर? जब कई सारे पॉलन टेट्राड आपस में अटैच हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, उसको बोलते हैं कंपाउंड पॉलन ग्रेन। क्लियर? ये आपको मिलेगा कुछ और, ये ड्रोसेरा जो प्लांट है, टाइफा है, इनके अंदर। एक है वर्ड है पॉलीस्पोरी। क्या है? आपने पढ़ा टेट्राड के अंदर केवल चार ही पोलन होते हैं। क्लियर? लेकिन कई बार एक पोलन टेट्राड के अंदर चार से ज़्यादा अगर पोलन ग्रेन मिलती है तो उसको अपन बोलते हैं पॉलीस्पोरी। क्लियर? बाकी अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.